So hello everyone finally होयोवर्स ने 5.0 फेज टू का BANNER यहाँ रिवील कर दिया गया है। जैसे कि हमें पहले से पता था kinich और Raiden shogun फ़ेज़ टू में आने वाले हैं, बट यहाँ पर जो है फोर स्टार भी दिखाई दिए हैं। जैसे कि आप देख सकते हो शिवरेट्स, कुजो सारा एंड थोमा जो है फोर स्टार में यहाँ पर आए हैं। तो मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में जो है kinich एंड Raiden shogun के बारे में डिटेल में बात की है कि ये कैसे वर्क करते हैं और इनमें से किसे पुल करना ज्यादा बेटर है। तो अगर आपने इस वीडियो को जाकर नहीं देखा है तो जाकर देख लो, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इस वीडियो में हम लोग मेन फोर स्टार की बात करेंगे और लास्ट में मैं फाइव स्टार की भी समरी दूंगा और आने वाले फ्यूचर के कैरेक्टर्स के बारे में बताऊंगा कि आपको इन्हें पुल करना चाहिए या फिर फ्यूचर कैरेक्टर्स के लिए वेट करना चाहिए। तो वीडियो को एंड तक के देखना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर देना। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं शिवरेट्स की। तो शिवरेट मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था इस BANNER पर, मुझे नहीं लगा था कि ये आएगा, क्योंकि ये काफी बढ़िया कैरेक्टर है स्पेशली ओवरलोड टीम्स के लिए, क्योंकि ये जो है इलेक्ट्रो और पायरो जो है वो रेस सेट करती है। यानी कि अगर आप ये ओवरलोड रिएक्शन करती है तो पायरो और इलेक्ट्रो के एनिमीज के लिए ये जो है वीक कर देते हैं एनिमीज को, तो इससे जो है आपके डीपीएस का कैरेक्टर का डैमेज जो है वो इंक्रीज हो जाता है। तो ये काफी बढ़िया कैरेक्टर है, बट स्पेशली ये सिर्फ ओवरलोड टीम्स के लिए, ठीक है। ओवरलोड टीम्स यानी आपको सिर्फ पायरो या फिर इलेक्ट्रो कैरेक्टर ही अपने टीम्स पे रखना पड़ेगा, तभी ये काफी बढ़िया यूज हो सकती है। स्पेशली अगर आप दूसरी जगह भी यूज कर सकते हो, क्योंकि ये एलिमेंटल स्किल पे जो है एक्टिव कैरेक्टर को जो हील करती है, तो आप हीलर के लिए ले सकते हो, बट पायरो और इलेक्ट्रो के लिए ये मेन कैरेक्टर है, तो ओवरलोड टीम्स में आप इसे यूज करते हो। और इसके सेकंड पैसिव में जो है ये अटैक भी बफ करती है इलेक्ट्रो और पायरो कैरेक्टर का, यानी कि अगर आपके पास पर थाउजेंड एचपी पे ये वन परसेंट अटैक बफ करती है, जिससे ये मैक्सिमम फोर्टी परसेंट तक के अटैक बफ कर सकती है। जिससे अगर आपको फुल्ली अटैक बफ करना है तो शिवरेट्स को जो है फोर्टी थाउजेंड एचपी के आसपास जो है आपको लेकर जाना पड़ेगा, तब जाकर ये फुल्ली अटैक बफ करेगी। सो ऑब्वियसली मैं ये बात कहूँ कि ये अगर आप एक पायरो और इलेक्ट्रो टीम के साथ ओवरलोड टीम यूज करना चाहते हो तभी आप शिवरेट को पुल करो, और ये काफी बढ़िया कैरेक्टर है आपके लिए, एक स्पेशली एक ओवरलोड टीम यूज कर सकती है। तो जिनको भी स्पेशली ओवरलोड टीम यूज करना है उसके लिए ये काफी बढ़िया है। एट सी जीरो भी ये काफी अच्छा है, क्योंकि सी जीरो में भी ये जो है एलिमेंटल रेस प्रोवाइड करती है, तो ऑब्वियसली ये सी जीरो में भी बेटर है। बट इसका बेस्ट कॉन्सिलेशन जो है वो सी सिक्स है, क्योंकि सी सिक्स में जो है ये और भी ज्यादा बफ प्रोवाइड करती है पायरो और इलेक्ट्रो को, इलेक्ट्रो का डैमेज जो कि काफी ह्यूज होता है और पायरो और इलेक्ट्रो डीपीएस के लिए काफी बढ़िया होता है। और साथ ही साथ जो है वो एक्सेस मिल जाता है इसको पार्टी को हीलिंग करने का, पूरे पार्टी को हील करके जो है एक्टिव कैरेक्टर को हील करती है। तो सी सिक्स इसका काफी बढ़िया है। बाकी आप सी फोर भी यूज कर सकते हो, क्योंकि सी फोर में जो है ये एलिमेंटल स्किल जो है मैक्सिमम टाइम यूज करती है, जिससे ये सब डीपीएस कैरेक्टर के रोल में अच्छा खासा साबित हो सकती है। तो मैं यही कहूंगा कि अगर आपके पास इसकी कॉपी नहीं है तो आप इसे जरूर पुल कर लेना, ठीक है। अगर आपके पास बिल्कुल भी नहीं है तो आप इसे पुल कर लेना, बट अगर आपके पास इसकी कॉपीज है और आपके पास सी टू वगैरह है तो इसे पुल करने की अभी जरूरत नहीं है, आने वाले समय पे पुल करना। बट जब आप एक ओवरलोड टीम यूज करना चाहते हो तभी जाके आप इसे इन्वेस्ट करना, क्योंकि प्रीमोजेम्स बहुत कीमती होते हैं और आने वाले समय में काफी बढ़िया बढ़िया कैरेक्टर्स आने वाले हैं, तो सोच समझ के आप शेवरेट्स को जो है पुल करना। बट सी फाइव या सी फोर पड़ा है तो सी सिक्स के लिए आप जा सकते हो, काफी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हो सकती है ओवरलोड टीम्स के लिए। सेकंड में अगर बात करूं कुजाओ सारा की, सॉरी मैं इसको कुजाओ सारा बोलता हूँ, कुजाओ सारा की, तो कुजाओ सारा जो है वो भी अटैक बफ करती है, स्पेशली बैनेट जैसा ही पकड़ लो, बट इसका एलिमेंटल स्किल का जो अटैक बफ का ड्यूरेशन है वो सिर्फ सिक्स सेकंड के लिए है, इसलिए थोड़ा डिफिकल्टी होती है। ओवरऑल अगर सिंपली बात करूं तो अगर आप Raiden की हाइपर हाइपर कैरी टीम बना रहे हो तो ही आपको कुजाओ सारा जो है वो यूज करना चाहिए, अदरवाइज इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। ये उतनी डिसेंट कैरेक्टर है। हाँ, इसके अल्ट में थोड़ा बहुत डैमेज मिलता है, स्पेशली इसमें दिक्कत क्या आती है, इसके एनर्जी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा है, बट Raiden shogun के साथ अगर आप इसे यूज करते हो तो वो रेड एनर्जी रिक्वायरमेंट थोड़ी बहुत फील हो जाती है, इसलिए Raiden के साथ इसे यूज करना काफी सेफ होता है। और स्पेशली Raiden के साथ तभी यूज कीजिए हाइपर कैरी जब इसमें सी सिक्स आपके पास अगर हो तो। अगर आपके पास आप Raiden hyper carry team use करना चाहते हो और अगर आपके पास सी सिक्स नहीं है, सी फोर या सी फाइव पड़ा हुआ है, तब जाकर आप इसे लिए स्पेशली सी फाइव रहा तो ही आप इसे पुल करना, अदरवाइज इसे बिल्कुल SKIP कर देना। नेक्स्ट मैं बात करूं हमारे थोमा की, तो थोमा देख सकते हो अभी काफी बढ़िया यूजफुल हो रहा है आने वाले समय में। जब से डेंड्रो रिएक्शंस आए हैं तब से थोमा को काफी लोग यूज कर रहे हो, क्योंकि ये बर्जन और बर्निंग टीम के लिए काफी बढ़िया है। और आने वाले समय में नेटलैंड के काफी सारे कैरेक्टर्स आने वाले हैं और आप देख सकते हो अभी जितने भी कैरेक्टर्स आ रहे हैं सब बर्निंग टीम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उस टीम के लिए ये काफी बढ़िया है, क्योंकि ये जो है अपने एलिमेंटल स्किल और एलिमेंटल बर्स्ट में जो है शील्ड प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ ऑफ फील्ड जो है ये पायरो अप्लाई भी करता है। तो ये one of the best character है अगर आप किसी बर्निंग या वर्जन टीम के लिए ले जा सकते हो। बट स्पेशली मैं अगर बात करूं इसका सी फोर और सी सिक्स ही काफी बढ़िया है, बट इसमें एक दिक्कत ये होती है कि इससे भी एनर्जी रिक्वायरमेंट की काफी ज्यादा जरूरत पड़ती है, इसका भी बर्स्ट कॉस्ट काफी हाई है, जिससे इसे बिल्ड करना थोड़ा दिक्कत होता है। बट अगर आपके पास इसका सी फोर निकल जाता है तो ये फिफ्टीन एनर्जी रिस्टोर करता है, जिससे इसे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम से बचा सकते हो, आप इसे ले सकते हो। लेकिन इसका सी सिक्स जो है वो काफी बढ़िया है, क्योंकि थोमा जो है वो पार्टी मेंबर्स का जो है normal charge and plunging attack जो है वो बढ़िया बढ़ा देता है, बूस्ट कर देता है, जिससे ओवरऑल आपका जो डीपीएस कैरेक्टर है वो जो है बूस्ट हो जाता है। तो अगर आपके पास सी सिक्स है तभी इसको बिल्ड करो, सी थ्री या फिर सी फाइव है तो ही आप सी फोर या फिर सी सिक्स के लिए जा सकते हो, अदरवाइज इसे भी SKIP करो। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं फाइव स्टार की, तो फाइव स्टार के मैंने ऑलरेडी वीडियो में बता दी है। kinich की अगर मैं बात करूं तो ये भी जो है मुलानी जैसे जो सिंगल टारगेट बेस्ड डैमेज है, जो कि अपने एलिमेंट से एलिमेंटल स्किल से जो है एनिमीज को टैग करता है और टैग करके जैसे इसका नाइट सो पॉइंट जो है हाई हो जाता है, मतलब लिमिट क्रॉस कर देते हैं, तो ये कैनन शॉट देता है जो कि काफी ह्यूज डैमेज देने वाला है, ऐसा हमने सुना है। बट अभी तक इसका डैमेज के बारे में हमें नहीं पता, क्योंकि ये न्यू कैरेक्टर है, ये आने के बाद ही पता चलेगा ये कैसा डैमेज देगा। बट इतना तो पता है कि ये मुलानी जैसा डैमेज तो जरूर दे सकता है।
अब अगर आपके पास डीपीएस कैरेक्टर्स की बहुत ज़्यादा कमी है, आपके पास डीपीएस कैरेक्टर्स नहीं है, तब जाकर आप इसे पुल करो और आपको एक नए कैरेक्टर के साथ खेलना है। अदरवाइज आपके पास अलहतम है या फिर आप फ्यूचर कोई कैरेक्टर्स का वेट कर रहे हो तो आप इजीली इसे SKIP करके जो है इसके रीरन में जो है इसको ले सकते हो। तो अगर आपको kinich पे इंटरेस्टेड है तो आप मेरी लाइव स्ट्रीम ज्वाइन करके इसके डैमेज देख सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं Raiden shogun, जो कि काफी ज्यादा कंफ्यूज है Raiden shogun के ऊपर। काफी लोग ये कह रहे हैं कि Raiden shogun अभी क्या स्पेशली अच्छी है, Raiden shogun कैसी है। तो मैं स्पेशली बता दूं गाइस, Raiden shogun से ज्यादा Raiden shogun की जो नेशनल टीम है वो काफी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। Raiden shogun एट सी जीरो में, ठीक है, सी टू ये काफी ब्रोकन है, सी टू में इसे कोई नहीं रोक सकता, लेकिन सी जीरो में जो है इसकी नेशनल टीम काफी बढ़िया है और इसे बिल्ड करना भी इजी, क्योंकि इसके पास वेपन अवेलेबल है। अगर आपके पास वेपन नहीं है तो आपको फ्री का कैच मिल जाता है, जिससे आप ये, जिससे आपको इजीली बिल्ड कर सकते हो। बट किसी किसी की अगर किस्मत खराब है, उनको आर्टिफैक्ट्स नहीं मिलते तो वो अलग बात है। प्लेयर्स अगर कोई है जिनके पास बैनेट, शैंगलिन या फिर शिंचू ऑलरेडी मौजूद है उनके अकाउंट पे, तो वो Raiden shogun को पुल कर सकते हो, वो एक अच्छा डीपीएस कर सकती है और हाई एनिमीज को इजीली डाउन कर सकती है और स्पाइरल एबिस में भी काफी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। तो स्पेशली स्पाइरल एबिस के लिए आप इसे पुल कर सकते हो। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि ये ओवरऑल डीपीएस कैसी है, देखो ये एक डीपीएस कैरेक्टर नहीं है, सब डीपीएस का रोल ज्यादा बेटर यूज करती है एट सी जीरो पे। इससे बेटर बेटर डीपीएस काफी सारे आया है, जैसे नेवलेट है, अलहतम है, मुलानी अभी आई है जो कि काफी अच्छा डैमेज देती है, उसके बाद नाविया है काफी अच्छा डैमेज देती है, आर्लिकिनो है। तो आप इन कैरेक्टर्स का वेट कर सकते हैं डीपीएस के लिए, इसे अभी के लिए पुल कर सकते हो। बट हाँ, ये एक आर्कॉन कैरेक्टर है और काफी जगह यूजफुल भी होती है, तो या ऑब्वियसली इसे पुल करना आपको रिग्रेट नहीं होगा, आप इसे पुल कर सकते हो। मैं मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आने वाले समय में जो है दो कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट से जो आ सकते हैं 5.1 में, एक है ज़ेलोनिन और दूसरी है नाहिदा। ये दोनों कैरेक्टर काफी इंपॉर्टेंट है। नाहिदा के किसी को इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, वो स्पेशली टॉप वन कैरेक्टर है और मस्ट पुल कैरेक्टर है, टॉप में आती है। तो नाहिदा जिसके पास नहीं है वो तो बिल्कुल अभी Raiden shogun को मेरे हिसाब से SKIP कर सकते हो अगर नाहिदा फर्स्ट इसमें आती है। और नेक्स्ट ज़ेलोनिन, ज़ेलोनिन की किट के बारे में मैंने इस वीडियो में बताई, आप जाकर देख सकते हो। इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस हुए उस किट में जो कि इसके कॉन्स्टिलेशन के हिसाब से, बट उसका ओवरऑल जो स्टाइल है वो सेम ही है और सेम तरीके से वो बफ देगी। तो ऑब्वियसली ये काफी बढ़िया कैरेक्टर हो सकता है। तो मेरे हिसाब से अगर आपके पास डीपीएस कैरेक्टर ऑलरेडी मौजूद है, काफी सारे नेवलेट है और बहुत सारे कैरेक्टर्स अभी के टाइम पे बहुत सारे कैरेक्टर्स डीपीएस आ चुके हैं, तो मेरे हिसाब से अभी इसको आप ज़ेलोलिन के लिए छोड़ सकते हो या फिर नाहिदा के लिए इसे SKIP कर सकते हो। बाकी डिपेंड ऑन you, अगर आप एक आर्कॉन लवर हो, अगर आप एक वाइफू लवर हो तो आप बेझिझक इसे पुल कर सकते हो, रिग्रेट बिल्कुल नहीं होगा आपको। बट मेरा एक सजेशन था कि आने वाले समय में ये और बेटर हो सकता है ज़ेलोलिन के साथ या फिर नाहिदा के साथ। बाकी नेक्स्ट इसका सबसे बढ़िया काफी ज्यादा कंफ्यूजन क्वेश्चन ये होता है कि भाई मैं इसे इसका सी वन निकालूं या फिर इसका वेपन निकालूं। तो मैं सीधा सीधा बोल दूं कि भाई इसका वेपन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका वेपन काफी कैरेक्टर्स पे भी यूज होता है, लाइक जैंगलिन या फिर दूसरे कैरेक्टर्स के ऊपर जहां पर एनर्जी रिचार्ज की जरूरत पड़ती है।
देखो सी वन में ये ज़्यादा बफ नहीं देती है, इसका मेन जो है वो सी टू है। तो अगर आपके पास बहुत सारे प्रीमोज है तो डायरेक्ट आप सी टू के लिए जा सकते हो। सी वन उसका इंपॉर्टेंट नहीं है, सी टू या फिर सी थ्री जो है आप इसे ले सकते हो। बट अगर आपके पास सी जीरो कॉपी है तो मैं कहूंगा कि आप Raiden shogun के वेपन के लिए पहले जा सकते हो, उसके बाद इसके सी वन या फिर सी टू के लिए जा सकते हो, जैसी आपकी इच्छा। और स्पेशली देखो मैं एक अपने तरफ से सजेशन देता हूँ, देखो अगर आप एक ही कैरेक्टर को बहुत बेटर बनाना चाहते हो तब ठीक है आप इसको सी टू करने के लिए, बट अगर आप नए नए कैरेक्टर्स के साथ खेलना चाहते हो और अपना बढ़िया बढ़िया एक्सपीरियंस करना चाहते हो तो मैं कहूंगा आप दूसरे कैरेक्टर्स के लिए जा सकते हो। नेक्स्ट इसके वेपन की बात करूं जो कि kinich है, जिसमें आपको क्रिट रेट मिलता है, बट इसका पैसिव जो है वो फुल्ली डेंड्रो कैरेक्टर पे ही फोकस करता है, तो ये kinich के लिए बेटर हो सकता है। बाकी आने वाले समय में शायद दूसरे कैरेक्टर्स पे यूज हो सकता है, बट अभी किसी कैरेक्टर पे यूज नहीं होगा। तो अगर आप kinich पुल कर रहे हो और kinich में बाकी वेपन्स काम नहीं कर रहे हो तो तभी जाकर आपको इसे पुल करना है। अदरवाइज अगर आपके फोर स्टार वेपन से kinich अच्छा खासा डैमेज दे देता है तो मुझे नहीं लगता इसे आपको पुल करने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं फोर स्टार की बात करूं तो फोर स्टार यहाँ पर काफी अच्छे दिए हुए हैं। ये चारों वित्सित, फवेनियस, सेक्रीफिशियल, ये काफी बढ़िया फोर स्टार्स है और इनके रिफाइनमेंट काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आपके पास इनके रिफाइनमेंट नहीं है तो बिल्कुल इन्हें पुल कर सकते हो। दस बीस पुल करके तो आप इन्हें ले सकते हो। रेंज स्लेशर उतना खास नहीं, ये कॉमन है, ये कभी भी आपको मिल सकता है, बट ये चार अगर आपके पास रिफाइनमेंट नहीं है तो आप बिल्कुल ले सकते हो। शिंशु के लिए इसका शॉर्ट काफी इंपॉर्टेंट होता है, आर फाइव करना, तो बिल्कुल आप ये यहाँ पर पुल करके वेपन BANNER पे आप ले सकते हो। तो यही एकदम सिंपल शॉर्ट मैं कह दूं कि आपको ये BANNER पे पुल कर भी सकते हो और SKIP भी कर सकते हो। जिनके पास डीपीएस के बिल्कुल भी कमी है, बिल्कुल भी डीपीएस नहीं है, नए नए नवेले हैं, तो वो Raiden shogun या फिर यहाँ पर kinich ले सकते हो। अदरवाइज आपके पास अगर दो तीन डीपीएस ऑलरेडी मौजूद है तो मैं कहूंगा आप लोगों को नाहिदा या फिर ज़िलोनिन के लिए जाए। I hope आप लोगों को समझ गया होगा, मैंने एकदम ईजी और सिंपल फॉर्मेट में बताया। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट या फिर लाइव स्ट्रीम पर आकर मुझसे पूछ सकते हो, हम लोग वहां भी डिस्कस करेंगे कि आपके लिए बेटर कैरेक्टर कौन से हो सकते हैं। तो मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और अगर आप अभी तक के वीडियो देख रहे हो तो please make sure to subscribe.